Hello and welcome to NewsClick. नमस्कार, आदाब, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता और आज मेरे साथ स्टूडियो में कुमार संभव श्रीवास्तव, 11 साल पत्रकारिता कर रहे हैं, स्वाधीन पत्रकार पत्रकार है और कुछ दिन पहले इन्होंने तीन लेख प्रकाश किया, सिर्फ अंग्रेजी में नहीं, अलग-अलग भाषाओं में इन्होंने प्रकाश किया। ये है झंझवार हिंदी में, सवुक्कु तमिल भाषा में और कन्नड़ा में भी प्रजावाणी, धरित्री उड़िया भाषा में, तेलुगु भाषा में न्यूज़ मीटर और अईमुखम मलयालम भाषा में। ये सारे भाषा में तीन लेख अभी तक आए हैं और ये तीन लेख, एक और लेख आने वाले हैं। तो आज मैं उनसे किस विषय के ऊपर बातचीत करूंगा, चर्चा करूंगा, संक्षिप्त में मैं आपको पहले बताना चाहता हूं। उन्नीस सौ उनचास साल में George Orwell ने एक उपन्यास लिखा था, उन्नीस सौ चौरासी, 1984। उसमें एक जगह में लिखा हुआ है, big brother is watching you, यानी कि बड़ा भाई हर नागरिक क्या कर रहे, क्या नहीं कर रहे, सब देख रहे। आज क्या भारतवर्ष में यह वास्तव हो गया? Is this reality आज भारतवर्ष में? आपका उम्र कितना है, आप किससे शादी किया, आपका धर्म क्या है, आपका जात क्या है, आप कितना पैसा आय कर रहे हैं, आप कहां तक शिक्षा की, आपका शिक्षा के बारे में, आप संपत्ति का मालिक हैं, आपके पास पासपोर्ट है, गाड़ी चलाने का लाइसेंस है, आप शादी किया या नहीं शादी किया, आप विकलांग है, और सिर्फ आप नहीं, आपके सारे परिवार, ये सारे व्यक्ति के ऊपर जो निजी सूचना, आप समझ लीजिए, ये ये अंग्रेजी में शब्द है प्राइवेसी, इसको हिंदी में हम कह सकते हैं कि निजता, एक तरह से एकांतता, गुप्तता, ये सब मिला के आप जो जो सूचना आज भारत सरकार के पास है, आज भारत सरकार सब इकट्ठा करके एक डेटाबेस तैयार किया और वो डेटाबेस हर हर समय ये अपडेट कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है? भारतवर्ष एक सर्वेलेंस स्टेट, जो जो क्षमता में है, जो राजनेता है, जो सरकारी ऑफिसर है, जो पुलिस अधिकारी है, आपके बारे में बारीकी से हर सूचना इनके पास है कि नहीं। इस विषय के ऊपर मैं आज कुमार संभव से बातचीत करूँगा, वो आपको समझाएँगे। पिछले दस साल में एक एक पंजी था, National social registry, राष्ट्रीय सामाजिक एक पंजी, वो किस तरह से आज बदल गया। कुमार, आप जरा बताइए, आपका ये लेख में, तीन लेख में आपने क्या क्या लिखा और ये क्यों इतना चिंता का विषय है?
जी अ, आपने बहुत अच्छे समझाया उसका थोड़ा सा अ, एक बैकग्राउंड वही कि जो ये निजता है आपने बताया वो SUPREME COURT ने बोला है कि मौलिक अधिकार है हर व्यक्ति का और उसमें अ, उसका वायलेशन नहीं होना चाहिए क्योंकि हर व्यक्ति को ज़रूरत होती है अपनी निजता की अपने वेल बीइंग के लिए और उसका वायलेशन ना हो इसलिए निज तो वो वहाँ पे हमारा आता है। उस कॉन्टेक्स्ट में ये पूरा जो लेख है और जो प्रोजेक्ट है उसका उसके क्या खतरे हो सकते हैं उस निजता के लिए वो सारी इसमें बात है। तो शुरुआत उसकी वहाँ से होती है कि आ, हमारा एक सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस हुआ था 2015 में वो बाहर आया था। 2010 में उसमें सारे देश भर के सारे परिवारों से एक एक व्यक्ति के बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठी की गई थी। जो जो आपने डेटा पॉइंट्स बोले हैं उनकी हर जानकारी उस सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस में इकट्ठी की गई थी। हमारी जनगणना होती है देश भर की आ, हर दस साल में।
वो ये कानून के अंदर आते हैं, सेंसस एक्ट ऑफ 1948, 1948 साल में।
वो एक कानून के अंदर होती है। जी जी।
हाँ जी,
तो उस कानून के अंदर ये है कि आप जनगणना कर रहे हैं पर उस जनगणना के आधार पे जो भी आपकी संख्या आ रही है लोगों की वो आप पॉलिसी मेकिंग में और हर चीज़ में इस्तेमाल करेंगे। लेकिन कानून ये बोलता है कि किसी व्यक्ति की व्यक्तिगत जानकारी किसी से शेयर नहीं की जाएगी ना ही उसका इस्तेमाल किया जाएगा।
उसका उसका अनुमति लेके ही आप कर सकते।
अनुमति लेके कर सकते हैं। ये सेंसस एक्ट के अंदर है। लेकिन जब सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस हुआ था 2015 में जो बाहर आया था वो इस कानून के अंतर्गत नहीं हुआ। तो उसमें इस तरह का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। और ये कंट्रोवर्शियल रहा है सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस क्योंकि
क्यों क्यों विवादित हुए थे? क्योंकि 1931 साल में पहला बार भारतवर्ष में, जिस समय ब्रिटिश राज से आप लोगों से सवाल पूछा कि आपका जात क्या है, आप फिर दोबारा वही सवाल 2011 में किया।
जी। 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 तो वो जब कास्ट सेंसस हुआ तो उस पर कंट्रोवर्सी हुई क्योंकि सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को इसकी ज़रूरत है जहाँ कास्ट का इन्फॉर्मेशन उनके पास होगा।
क्यों क्यों राजनीतिक दल का जरूरी है?
क्योंकि आपके पास अगर राज जाति की इन्फॉर्मेशन है हमारे यहाँ जात के आधार पर वोट डाले जाते हैं देश में और कई पॉलिटिकल पार्टीज़ जात के आधार पर वोट मांगती हैं और इनफैक्ट उनका वो बनी ही हैं उसी जात के आधार पर बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़। अब जब ये इन्फॉर्मेशन उनके पास होगी और आपको पता है सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के आधार पर कि किस इलाके में कौन सी जाति के लोग कहाँ रहते हैं, उस हिसाब से आप अपनी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी तैयार करेंगे, कैंपेन तैयार करेंगे। और ये अगर आपको व्यक्तिगत परिवार के आधार पर और पता चल जाता है तो आप व्यक्तिगत आधार पर उनकी माइक्रो कैंपेनिंग कर सकते हैं। उनके डर क्या हैं, उनकी आ, उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, उस आधार पर आप कैंपेन करके पॉलिटिकल कैंपेन करते हैं, जो कि हमने देखा है।
अब आप आपको मैं रोक रहा हूं यहाँ पे, सरकार का और कुछ कहना है?
जी,
वो सरकार कह रहे कि ये जो सामाजिक, अर्थनीतिक और ये जात के ऊपर एक तरह से जो सेंसस कर रहे हैं, इसका कारण है कि जो गरीबी रेखा का नीचे है, इन लोग को सरकारी अलग अलग कार्यक्रम का फायदा मिल रहा है कि नहीं। बेटर टारगेटिंग, जो कहते हैं डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। आप देखना चाहते हैं कि जिसको आज एक रसोई गैस का सिलेंडर के ऊपर कुछ एक भुगतान या अनुदान, कुछ एक सब्सिडी मिल रहा है, वो ठीक व्यक्ति के पास जा रहे जो गरीबी रेखा का नीचे एक कोई महिला के पास जा रहे या कोई और किसी के पास जा रहे या कोई एक दुकान चला रहा है, रेस्टोरेंट चला रहा है। तो ये पूरा ये जो S C C C socio economic caste census का यही इसका मूल लक्ष्य था कि ये सरकार को मदद करेगा कि जो भी इनका जो वेलफेयर स्कीम्स है वो ठीक जगह असली व्यक्ति के पास, असली परिवार के पास पहुंच रहे कि नहीं।
आपका कहना बिल्कुल सही है और इसकी ज़रूरत भी है और ये करना चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ सब्सिडीज़ का इतना लीकेज होता है, सही व्यक्ति के पास नहीं पहुँचता है और इनफैक्ट बहुत सारे सामाजिक कार्यकर्ता जो हैं और इस पे काम कर रहे हैं, उनकी ये डिमांड रही है कि आप आइडेंटिफाई करें एक्यूरेटली कि किसको ज़रूरत है, किसके लिए नहीं है, और उसमें सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस का इस्तेमाल किया गया है। कई जगह पर इसका इस्तेमाल बहुत अच्छे तरीके से किया गया है। आप मनरेगा में इसका इस्तेमाल होता है, इनफैक्ट सारी जो सोशल वेलफेयर की स्कीम्स हैं उसमें सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस का इस्तेमाल होता है। समस्या वहाँ आई है इसमें जब ये कह रहे हैं कि ना कि सिर्फ जिनको ज़रूरत है इसकी, बल्कि देश की सारी जनसंख्या की हम प्रोफाइलिंग करेंगे इस सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के आधार पर, और उसको हम लाइव बनाएंगे जो कि हर समय अपडेटेड रहेगी। और ये
तो सिर्फ गरीब लोग को नहीं, हर व्यक्ति, मतलब भारतवर्ष में अगर सवा सौ करोड़ या एक एक सौ तीस करोड़ नागरिक है, हर व्यक्ति के ऊपर सूचना आज भारत सरकार, और ये आप जैसे कह रहे हैं लाइव अपडेट हो रहा है।
हर व्यक्ति, जी हाँ, और वही आप सेंसस में तो होती ही है, आपकी जो जनगणना है उसमें हर व्यक्ति की जनगणना होती है, लेकिन जैसे कि मैंने शुरू में कहा था कि उसमें आप इंडिविजुअल के आधार पे उसकी जानकारी को आप बिना उसकी परमिशन के किसी भी चीज़ के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो एसईसीसी में प्रोविज़न नहीं है। और जब आप ये एक डेटाबेस बना देंगे जिसमें सर्चेबल रहेगा, जो कंप्यूटर पर गूगल की तरह आपका नाम डाला गया और आपकी सारी कच्चा चिट्ठा जो है वो आपके सामने आ गया।
आपने एक उदाहरण भी दिया, उसके बारे में हम आएंगे हैदराबाद में एक स्पोर्ट्स पर्सन के ऊपर।
जी।
नहीं, उससे पहले मैं आपसे थोड़ा बहुत समझना चाहता हूँ कि आज भारतवर्ष में एक विवाद चल रहा है, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स, जो आप कह रहे हैं भारतीय राष्ट्रीय नागरिक के ऊपर जो जो पंजी है, जो जो NPR है, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, जो जो भारतवर्ष में जो एक राष्ट्रीय जो जो जनगणना करने के लिए जन हर व्यक्ति के ऊपर जो जो पंजी है, इसके ऊपर एक बहुत ही एक विवाद हो गया। और आपका लेख में आपने लिखा कैसे गृह मंत्री ने कहा कौन दीमक है और कौन नहीं है, टर्माइट्स। तो इसका मतलब है अगर किसी ये सारे जो सूचना है सरकार के पास, इसका दुरुपयोग करने चाहते हैं तो कहेंगे आप नागरिक हैं और आप नागरिक नहीं है।
जी। हमारे
ये कै, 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 कैसे हो सकता है? अब आप क्यों ऐसे एक तरह से आपका लेख में कि आप लोगों को डरा रहे कि सरकार जो एक अच्छे कारण के लिए ये सारे सूचना इकट्ठा कर रहे, इसका आप दुरुपयोग करेंगे?
देखिए, इसमें ये है कि कोई किसी भी चीज़ का उपयोग होगा या दुरुपयोग होगा, उसके लिए आप आगे के लिए बता नहीं सकते हैं किसी चीज़ को। नहीं हो दुरुपयोग, उसके लिए कानून बनाया जाता है। किसी भी अ, ऐसी चीज़ जो कि दुरुपयोग हो सकती है, उसके लिए आप प्रिकॉशन के तौर पर एक कानून बनाते हैं कि इस चीज़ का इस्तेमाल इस इस चीज़ में नहीं होना चाहिए। जो कि मैंने एक एग्जांपल दिया आपको सेंसस का, जनगणना का, कि जिसमें एक ऑलरेडी प्रोविज़न है कि इसका निजी किसी व्यक्ति की कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन नहीं होगी। दूसरा उदाहरण जो कि इस मामले में National social registry में बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो है आधार का। तो आपका जो आधार की इंफॉर्मेशन है, वो सब हर व्यक्ति की इंफॉर्मेशन एक डेटाबेस में इकट्ठी की गई है, जो हर व्यक्ति के आधार की। उसका दुरुपयोग ना हो, इसलिए आधार के कानून में ही दो प्रोविज़न हैं जो ये कहते हैं कि अगर आपकी इंफॉर्मेशन एक बार इकट्ठी की गई है आधार के लिए, तो बिना आपकी अनुमति के उसको किसी और चीज़ में इस्तेमाल नहीं किया जाएगा।
जैसे SUPREME COURT ने कहा you must restrict the use of Aadhaar Aadhaar for distribution of government subsidies.
या।
आप अभी कह रहे हैं कि अक्टूबर 2019 में एक समिति गठन, एक समिति का मीटिंग में एक इंटर मिनिस्ट्रियल अलग अलग मंत्रालय के जो विशेषज्ञ है, एक्सपर्ट कमेटी आके उन्होंने अभी ये कानून या इसका जो रेगुलेशंस है, जो रूल्स है, जो 2016 में बनाया गया था, Aadhaar authentication regulation, Aadhaar Aadhaar sharing of information, इसमें बदलाव आने वाले हैं।
जी हाँ, तो उसकी उस मीटिंग में उस पे चर्चा हुई है और उसमें ये बोला गया है कि ये जो दो प्रोविज़न हैं उसको हम बदलने के लिए पाइपलाइन में हैं, ये जो प्रक्रिया है। अब ये बदलने का पाइपलाइन इसलिए है कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन आपने अपनी एक बार अनुमति से दी है, उसको वो किसी भी सरकार का कोई भी उद्देश्य है उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सरकार का उद्देश्य तो NRC भी है, वही जो आप बता रहे थे।
अब उसमें NRC में इस डेटाबेस का उपयोग होने से क्या चीज़ रोकेगी, उसका तो कोई कानून है नहीं अभी। तो National social registry में कोई कानून के अंतर्गत नहीं हो रही है जिसमें ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है कि ये इसका इस्तेमाल इन चीज़ों में होगा और इस इस चीज़ में नहीं होगा। तो आप लॉ एंड ऑर्डर में सर्वेलेंस के लिए भी इसको कर सकते हैं। एक बार अगर आपका आधार का, एक बार आपके पास एक डेटाबेस बन गया National social registry, और सरकार चाहती है कि अब हम इसको इसमें इस्तेमाल करेंगे, उसमें इस्तेमाल करेंगे, सर्वेलेंस के लिए करेंगे, लॉ एंड ऑर्डर के लिए करेंगे, NRC के लिए करेंगे, तो अभी ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है जो इसको रोकता हो। तो इसीलिए मैंने कहा कि उसका इस्तेमाल किसी भी चीज़ में हो सकता है।
अच्छा, आपके लेख में आ, मेरा ख्याल है दूसरे लेख में आपने Manoranjan Kumar, जो आज सब ही इज़ रिटायर्ड, उन्होंने एक एक समय ये सारे जो क्या कहते हैं ये कार्यक्रम है जो National social registry इनके पीछे थे, और ही वाज अ, आपके लेख में आप लिखा है, he was a big proponent of big data and and big data based governance, कि आपने किस तरह से आपका प्रशासन चलाएंगे ये सूचना, और, और आज आज कंप्यूटर में सब, आप जैसे कहा हर व्यक्ति के ऊपर सारे बारीकी से, आज यही Manoranjan Kumar जी कह रहे हैं कि इसका दुरुपयोग हो सकता है, एक पुलिस अधिकारी इसका दुरुपयोग कर सकता है, और एक थाना में एक हवलदार, एक स्टेशन हाउस ऑफिसर, ये बायोमेट्रिक्स, आपका आँख का जो आइरिस है, आपका जो आ, जो आ, अंगूठा छाप, इस तरह से इसका दुरुपयोग करके एक निर्दोष व्यक्ति को दोषी आप कर या उनके खिलाफ आप कुछ अपराध का आरोप लगा सकते हैं। इस तरह से Manoranjan Kumar ने क्या कहा? और ये भी लोग क्या, कानून तो है कानून, मगर कानून का दुरुपयोग करने वाले पहले से भी था, इसमें नया क्या है? अगर कोई पुलिस ऑफिसर, कोई सरकारी अधिकारी कोई कानून को घूम फिर के उसको अवॉइड करके, इवेट करके इसका दुरुपयोग कर कर सकते हैं, आज भी कर सके, पहले भी कर सकते थे, तो नया क्या है जी?
आप आज उसके पास ये टेक्नोलॉजी के टूल्स हैं जो कि और बहुत ज़्यादा पावर उनके हाथ में देते हैं। पहले उतना पावर नहीं था। आपके पास हर व्यक्ति के अब जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो आपके पास अवेलेबल हो सकते हैं, पहले नहीं थे। तो अगर वो किसी को भी इसमें करना चाहे, ये Manoranjan Kumar का उन्होंने उदाहरण दिया था एक, पर लार्जली जो उनका पॉइंट था वो ये था कि, और ये उन्होंने फाइल में अपनी सर्विस के दौरान भी नोट किया था, तो ऐसा भी नहीं है, अक्सर ये होता है कि अधिकारी रिटायरमेंट के बाद बोलने लगते हैं।
रिटायरमेंट के बाद ये सब करें।
तो इसमें ये उस तरह की टिपिकल कहानी नहीं है कि रिटायरमेंट के बाद किसी चीज़ सरकार के किसी आ, उसकी वो जो है क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं सरकार के निर्णय को, बल्कि सर्विस के दौरान उन्होंने डेढ़ दो साल इस पे काम करने के बाद, प्रोजेक्ट पे काम करने के बाद उन्होंने बोला कि उनको रियलाइज़ हुआ कि और और ये भी हमको समझना पड़ेगा कि जो प्रिवेसी की जो डिबेट है और इसके नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं, ये पिछले पाँच छः सात साल में हमको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ आया है। उसकी समझ तब तक नहीं थी पिछले डेकेड में। तो तब जो उनका जो गवर्नेंस का जो मॉडल था कि डेटाबेस के थ्रू हम करेंगे वो था, और धीरे-धीरे उनको समझ में आया कि ये, ये खतरनाक हो सकता है।
So so the National social registry mutated and became a, and can become a tool of mass surveillance. यही तो आपका कहना है।
जी हाँ, बिल्कुल। अगर उसमें आपने प्रिवेसी का रिजीम ठीक से नहीं बनाया गया उसके पहले और वो प्रिकॉशंस नहीं बनाए गए, जो कि हमारे यहाँ उदाहरण दिखाते हैं कि उनका दुरुपयोग हो सकता है और कानून भी बदले जा सकते हैं, जैसा कि आधार का कानून, उसके जो रूल्स हैं भी बदले जा रहे हैं।
कुमार संभव, अभी थोड़ा बहुत आप ये Telangana सरकार ने क्या किया इसके बारे में थोड़ा बहुत आप समझाइए। आपका लेख में, वो तीसरी लेख में ये लिखा है कि Telangana सरकार ने भारत सरकार को एक तरह से गोपन तरीका से उनके बोला कि हमारे पास ये है और हमें आधार का भी जरूरत नहीं है, हमारा तीस ऐसे अलग अलग डेटाबेस है और जो भी आप चाह रहे हैं हमारे पास है। और आपने खुद कहा कि हैदराबाद में एक व्यक्ति जो एक, आप उनका नाम नहीं लिया, वो एक वेल नोन पर्सन, एक स्पोर्ट्स पर्सन कोई है, और तुरंत दो पल में उनका पता, उनका टेलीफोन नंबर, उनका आ, स्कूल का जो आ, आ, इम्तिहान का जो सर्टिफिकेट, उसका पासपोर्ट का नंबर, उनका ड्राइविंग लाइसेंस, उसका गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर, और वहाँ पे नहीं, उनका पिता और माता कौन है, उनका बहन भाई कौन है, उनका बीवी, all this information they are getting. तो ये आधार का क्या ज़रूरत है?
तो ये टेक्नोलॉजी में Telangana बाकी देश, बाकी प्रदेशों से बहुत आगे रहा है टेक ई गवर्नेंस के मामले में, और जो भी सारे प्रोजेक्ट हाईटेक यहाँ पर केंद्र में हुए हैं उन सबके पायलट Telangana में और आंध्र प्रदेश जो यूनिफाइड आंध्र प्रदेश हुआ करता था वहाँ पर हुआ करते थे। तो वो इन सब चीज़ों में काफ़ी आगे हैं। तो उन्होंने अब उनका कहना है और क्लेम है कि हमारी टेक्नोलॉजी आधार से आगे निकल गई है, और आधार की ज़रूरत बेसिकली समझना ये पड़ेगा कि ज़रूरत होती है एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन के लिए। मेरे नाम के पांच और लोग हो सकते हैं, मेरे पिता के नाम के और मेरे नाम के भी मिलते जुलते पांच और लोग हो सकते हैं, लेकिन मेरे एड्रेस मेरे पिता के नाम के और मेरे नाम का जो है वो एक ही जगह हो सकता है, उस तरह से नहीं हो सकता। तो उन्होंने ये किया कि हम बिना आधार के जो हमारे पास तीन करोड़ लोगों का Telangana का जो डेटाबेस है, तीन करोड़ जो वहाँ रहते हैं लोग, उन्होंने उसमें कंप्यूटिंग, एडवांस कंप्यूटिंग करी, इंटीग्रेट करके, और उसमें से उन्होंने एक व्यक्ति, हर एक व्यक्ति का यूनिक आइडेंटिफिकेशन कर लिया उनके पेरेंट्स, उनके नाम और एड्रेस के आधार पर, और फिर डेटाबेसेस को इंटीग्रेट करके सारे की इंफॉर्मेशन एक सॉफ्टवेयर ऐसा बनाया कि एक क्लिक पर सारी इंफॉर्मेशन एक जगह आ जाती है।
तीस डेटाबेस को इंटीग्रेट कर। कुमार, तुमने ये भी लिखा है तुम्हारे लेख में कि वहाँ के जो जी टी वेंकटेश्वर राव जी, वहाँ का commissioner for electronic service delivery, वो कह रहे हमने दुरुपयोग नहीं कर रहे, कोई आयकर नहीं दे रहे, कोई बिक्री कर नहीं दे रहे, सेल्स टैक्स नहीं दे रहे, कोई ठीक तरह से जो आप जैसे कहा जिसका बेनिफिट मिलना चाहिए और किसी को मिल रहा है, और साथ साथ राष्ट्रीय सुरक्षा बात के बाद भी आ गया, और एक तरह से अपराध को रोकने हम हम पहले से ही हम रोक देंगे, अपराध कोई करने के पहले ही हम रोक देंगे, और कानून व्यवस्था, law and order, these are the purposes. और आप कह रहे ये अच्छे अच्छे जो कारण हैं, this is really not the real reason. और आप आप थोड़ा एक तरह से, मैं दोबारा जैसे पूछा कि आप क्यों इतने डरे हुए हैं कि व्यक्तिगत सूचना जो आप कह रहे हैं, जो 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 निजता, एक व्यक्ति का निजता, इसका उल्लंघन होगा।
जी, यूज़ और मिसयूज़ जो होता है उसमें बहुत थिन लाइन होती है, कहाँ पर आप उसका इस्तेमाल अच्छे पर्पज़ के लिए कर रहे हैं और कहाँ पर अच्छे पर्पज़ को बोलते हुए उसका इस्तेमाल आप गलत पर्पज़ के लिए कर रहे हैं, वो आ, उसकी जो थिन लाइन है वो कभी भी ब्लर हो जाती है। इसमें आ, जैसे कि कहा कि रा, आ, राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए या कानून व्यवस्था के लिए सर्वेलेंस करना लोगों की व्यक्त, वो है और वो अलाउड है, और हम सबकी सुरक्षा के लिए वो ज़रूरी भी है कि आपको लगता है कि ये सस्पेक्ट है व्यक्ति, इसके ऊपर निगरानी रखी जाए, ये कुछ कर सकता है। लेकिन कोई व्यक्ति है जो सस्पेक्ट है, पूरी की पूरी जनसंख्या तो सस्पेक्ट नहीं है, मैं नहीं हूँ सस्पेक्ट, आप नहीं हैं।
वही टारगेटेड सर्वेलेंस, व्यक्तिगत एक सर्वेलेंस और mass Surveillance, हर व्यक्ति हर नागरिक का सूचना।
जी, हर नागरिक को आप सस्पेक्ट मान के और उसकी निजता का उल्लंघन नहीं कर सकते। और इसी के लिए SUPREME COURT ने एक टेस्ट रखा है कि अगर आप सर्वेलेंस कर रहे हैं तो वो जो आपका पर्पज़ है वो उसके प्रोपोर्शनल होना चाहिए। तो अगर आपको लगता है कि लॉ एंड ऑर्डर का आपका पर्पज़ है तो ठीक है, आप उनकी प्राइवेसी में उल्लंघन कर सकते हैं, लेकिन वो प्रोपोर्शनल है या नहीं है ये देखना पड़ेगा। दूसरा, वो एक लॉ के अंदर होना चाहिए ताकि उसका मिसयूज़ रोका जा सके। ये किसी लॉ के अंदर हो रहा है या नहीं हो रहा है वो भी नहीं है, तो ये इसमें समस्या आ जाती है।
Thank you so much Kumar. मगर ख़त्म करने के पहले एक सवाल, ये चौथा लेख में क्या आ रहे हैं, आप पहले कुछ बताएंगे या ये आपका एक्सक्लूसिव है, आप नहीं बताना चाहते?
अभी काम चल रहा है उस पर, और जब आएगा तब आप देखेंगे कि उसमें क्या बोला जाए।
ठीक है, ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू सो मच. आपने 11 साल काम किया Hindustan Times, Business Standard, Times of India, Down to Earth, मगर ये जो आपने ये लेख लिखा, आ, एक तरह से सबसे आपका चैलेंजिंग टाइप ऑफ असाइनमेंट मैं क्या बताऊं?
जी। जी, अभी तक का ये आ, सबसे चैलेंजिंग असाइनमेंट रहा है और इसमें पाँच महीने से इस पे काम चल रहा था और ये जब पांच इंग्लिश के अलावा पांच और लैंग्वेजेस में ये छपा है तो उसके लिए जो हमारे छः और लैंग्वेजेस में छपा है तो उनका भी हम शुक्रगुजार हैं।
बहुत बढ़िया। छः और लैंग्वेज में, छह लैंग्वेज में।
और ये इस तरह का जो समय मिलता है कि पाँच महीने तक आप किसी एक चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर सकें, वो एक पर्टिकुलर पब्लिकेशन में रहते हुए नहीं मिलता है, तो उसके लिए जो independent।
So I am so happy and and glad आप ये कर पाया। और हमारे जो दर्शक है, आप ज़रूर जो कुमार संभव ने लिखा है, तीन लेख छप गया है, प्रकाश किया गया है, चौथा लेख आने वाले हैं। और सिर्फ अंग्रेजी में नहीं, HuffPost इंडिया में भी नहीं, आप मलयालम में अयीमुखम, हिंदी में जंज जंजवार, तमिल में सवुक्कू, मेरा उच्चारण इधर उधर चला गया, माफ़ी मांग रहा हूँ, कन्नड़ा भाषा में प्रजावाणी, ओडिया में धरित्री, तेलुगु भाषा में न्यूज़ मीटर आप पढ़ सकते और ज़रूर पढ़िए और देखते रहिए NewsClick।